फ्रेंड्स, आप लोगों को पता है कि Y M W financial services के माध्यम से आप लोगों के बहुत सारे business कंप्लायंसेस या जो भी business के लिए लीगल लाइसेंस रहते हैं उसके रिगार्डिंग वीडियो हम लोग डे बाय डे जो है आप लोगों को देते जा रहे हैं। तो मैंने आप लोगों को बहुत बार बताया है कि कॉन्ट्रैक्ट Labour License जो है हर एक स्टेट के लिए कैसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप अरुणाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं, किसके बारे में बताने वाला हूं, अरुणाचल प्रदेश स्टेट से बिलोंग करते हैं, तो अगर आपको अरुणाचल प्रदेश में टेंडर मिला है स्टेट गवर्नमेंट में, तो आप जो है उसके लिए यानी कि आप कॉन्ट्रैक्ट Labour License के कैसे अप्लाई कर सकते हैं, इसके बारे में हम लोग कंप्लीट बात करेंगे। देखिए, कॉन्ट्रैक्ट Labour License apply करने के लिए अगर आप अरुणाचल प्रदेश में जाना चाह रहे हैं तो फ्रेंड्स वहां पे कुछ रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स रहते हैं, वो डॉक्यूमेंट्स आपके पास प्रॉपर होने चाहिए तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। क्योंकि फ्रेंड्स आपको पता है कि अगर आप किसी भी तरह का गलत इन्फॉर्मेशन फिल करके अगर कॉन्ट्रैक्ट Labour License के लिए अप्लाई करते हैं तो जो भी आपका गवर्नमेंट फी रहता है वो नॉन रिफंडेबल रहता है, वो आपको वापस नहीं मिलने वाला है। तो इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ कि फ्रेंड्स सबसे पहले प्रॉपर डॉक्यूमेंट्स आप अरेंज कर लीजिए, इसके बाद जो है हम लोग आगे प्रोसीड करेंगे। तो देखिए, यहाँ पे अगर आप जानना चाहते हैं क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेंगे तो सबसे पहले सर्विस से जाइएगा। सर्विस से जाने के बाद जो है आपको कहाँ जाना पड़ेगा, यहाँ पर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट, यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करते ही आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा licence for employment of contract labour under rule twenty one sub clause one. ठीक है, तो इसके अंतर्गत जो है हम लोग क्या अप्लाई करेंगे, Labour License के लिए अप्लाई करेंगे, यानी कॉन्ट्रैक्ट Labour License के लिए अप्लाई करेंगे। तो रिक्वायरमेंट्स यहाँ पे देख लेते हैं। रिक्वायरमेंट सबसे पहले U B I N number आपके पास में होना चाहिए, जिसको यूनिक business आइडेंटिफिकेशन नंबर बोलते हैं। इसके अलावा जो है फॉर्म फाइव जो है आपके पास प्रिंसिपल एम्प्लॉयर साइन करके आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा जो भी गवर्नमेंट और वर्क ऑर्डर है वो भी आपके पास में होना चाहिए। तो देखिए, ये तीन डॉक्यूमेंट जो है आपको मैंडेटरी है अगर आप यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट Labour License के लिए अप्लाई करना चाहते हैं। तो देखिए, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट लेबर कैसे अप्लाई कर सकते हैं इसके बारे में नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा, क्योंकि फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में हम लोग डॉक्यूमेंट्स के बारे में ही बात करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले आपको U B I N यानी यूनिक business आइडेंटिफिकेशन नंबर के लिए आप कैसे अप्लाई करेंगे इसके बारे में हम लोग पूरा लाइव देखने वाले हैं। इसके बाद जो है आपको फॉर्म फाइव मिलता है और गवर्नमेंट वर्क ऑर्डर मिलता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको दिखा दूं, ये जो है फॉर्म फाइव है मेरे क्लाइंट का, जो कि अरुणाचल प्रदेश पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट की तरफ से मिला हुआ है। तो ये दूसरा डॉक्यूमेंट हो गया, तो फॉर्म फाइव रेडी है यहाँ पे। इसके अलावा मैं वर्क ऑर्डर आपको दिखा देता हूँ। ये जो है वर्क ऑर्डर है government of Arunachal Pradesh public work department यानी कि पीडब्ल्यूडी डिपार्टमेंट की तरफ से। तो ये वर्क ऑर्डर मिल गया, फॉर्म फाइव भी मिल गया। अब हमारे पास में क्या होना चाहिए, ऑब्वियसली U B I N number होना चाहिए, जो आपको मैंने बताया। तो इसी को हम लोग अप्लाई करके देखें कैसे आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे जो है आपको लॉगिन करना पड़ेगा, तो सिटीजन लॉगिन पे क्लिक करना पड़ेगा और इसमें साइन अप करना पड़ेगा।
तो साइन अप कैसे होगा, रजिस्टर के बटन पे जाएंगे और यहाँ पे first name, last name, email I D, mobile number, state select कर लेंगे। तो यहाँ पे चलिए हम लोग यहाँ पे स्टेट सेलेक्ट कर लेते हैं, पासवर्ड बना लेंगे, कंफर्म पासवर्ड, ये कैप्चा से फिल करेंगे और साइन अप के बटन पे क्लिक करना है। यहाँ तक क्लियर हो रहा है। जैसे ही साइन अप पे क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि ये जो आपका रजिस्ट्रेशन है इस प्रकार से आपका हो जाएगा। इसको मैं सेव कर लेता हूँ और आपका जो भी मोबाइल नंबर होगा उस पर ओ टी पी आएगा, आपको उस ओ टी पी को यहाँ फिल कर देना है। याद रखें जो भी ओ टी पी आएगा उसका जो वैलिडिटी है पंद्रह मिनट का होगा, पंद्रह मिनट के अंदर जो है आपको फिल करके सबमिट कर देना है। चलिए हम लोग यहाँ फिल करके सबमिट कर देते हैं। ओ टी पी फिल करने के बाद सबमिट के बटन पे क्लिक करना है। जैसे क्लिक कीजिएगा तो फ्रेंड्स आपका जो नंबर है वेरीफाइड हो जाएगा। इसके बाद जो भी आपने ईमेल आईडी और पासवर्ड फिल किया था रजिस्ट्रेशन के समय, उसी के थ्रू जो है आपको लॉगिन करके जो है आपको इन करना पड़ेगा। चलिए हम लोग यहाँ पे लॉगिन कर लेते हैं। तो यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस और पासवर्ड ये कैप्चा इसमें फिल करके लॉगिन के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा लॉगिन करने के लिए। जैसे ही लॉगिन कीजिएगा तो आप देख पाएंगे कि आप अपने पोर्टल पे लॉगिन कर चुके होंगे। देख रहे हैं यहाँ पे लॉगिन मैंने कर लिया, यहाँ तक क्लियर हो पा रहा है। इसके बाद आपको अप्लाई क्या करना है, ubin के लिए अप्लाई करना है। तो अप्लाई का बटन मिल जाएगा, आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। जैसे ही अप्लाई कीजिएगा तो आप देख रहे हैं यहाँ पे सिंगल विंडो एजेंसी का कॉमन एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होके आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, पहले टिक आउट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे सेलेक्ट करना है किस तरह की एंटिटी है। तो यहाँ पे एंटिटी जो है प्रोप्राइटरशिप है, तो हम लोग इसको सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद name of the proprietor, age, gender, caste और नेशनैलिटी आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है। क्लियर हो रहा है यहाँ तक? यहाँ पे डिटेल फिल करने के बाद सबमिट के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद आपको यहाँ पूछा जाएगा कि आप सही में सबमिट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे यस करना पड़ेगा। जैसे ही यस पे क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे कि ये जो आपका फॉर्म है आपका नेक्स्ट स्टेप पे जाएगा, जहां पे आपको कॉन्टेक्ट पर्सन का पूरा डिटेल फिल करना पड़ेगा। तो सैल्यूटेशन यहाँ पे मिस्टर सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ फुल नेम रहेगा, एज दिया रहेगा, जेंडर रहेगा, एस टी जो भी कास्ट था वो मैंने सेलेक्ट किया था, इंडियन यहाँ पे। अब यहाँ पे फोटो हमको अपलोड करना पड़ेगा। किसका फोटो अपलोड होगा, जो भी यहाँ पे प्रोप्राइटर को उसका फोटो अपलोड करेंगे। अब पूछेगा कि ये एग्जिस्टिंग business है कि न्यू business है। अगर एग्जिस्टिंग business है तो आपको यहाँ पे क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पे डेट डालना पड़ेगा। अगर न्यू business है तो न्यू पे क्लिक करेंगे तो ये डेट आपका जो है गायब हो जाएगा, यानी कि वो हट जाएगा। देख रहे हैं, तो एग्जिस्टिंग business पे क्लिक करेंगे और डेट यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे, डेट ऑफ कमेंसमेंट। ठीक है, यहाँ तक किसी तरह कोई डाउट नहीं होना चाहिए आपको। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे एंटरप्राइज का डिटेल फिल करना पड़ेगा। नेम ऑफ the enterprise आपको फिल करना है। आइडेंटिटी प्रूफ में आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग। तो हम लोग पैन कार्ड भी सेलेक्ट कर सकते हैं, पैन कार्ड दे दीजिएगा और पैन कार्ड नंबर देना है। जीएसटी नंबर होगा तो देंगे, अगर ये मैंडेटरी नहीं है, यानी कि एप्लीकेंट का डेजिग्नेशन देना है तो दे दीजिएगा, वो प्रोप्राइटर होगा। Mobile number, email I D, full address यहाँ पे लोकेलिटी के साथ आपको मेंशन करना है। स्टेट सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, जो भी डिस्ट्रिक्ट होगा आपका, तो यहाँ पे डिस्ट्रिक्ट अपने अकॉर्डिंग देख लीजिएगा। इसका पिन कोड आपको यहाँ पे देना है। इसके बाद जो है आपको सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करेंगे तो आप देख पाएंगे इस तरह से आपको आएगा पॉपअप। यहाँ पे यस कर देना है।
करने के बाद जो है आपको यहाँ पे अब जो है अटैचमेंट करना पड़ेगा। क्या अटैचमेंट करना पड़ेगा, आपको यहाँ पे पूरा एप्लीकेंट का फुल एड्रेस फिर से दोबारा यहाँ फिल करना पड़ेगा। और फाइनली ये कैप्चा जो है इसमें फिल करके जो है आपको सेव एंड नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना पड़ेगा। जैसे ही आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा तो इस तरह से पॉपअप आएगा। अगेन जो है आपको यस करना है। अब जो है आपको यहाँ पे एनेक्सर अपलोड करना पड़ेगा। कौन कौन से एनेक्सर होंगे वो हम लोग देखते हैं। नीचे जाएंगे, यहाँ पे सारा डिटेल आपका रहेगा और यहाँ पे अटैच एनेक्सर का एक आपको ऑप्शन मिल जाता है। अब यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करते ही जो है आपको सारे एनेक्सर अपलोड करने पड़ेंगे। क्या क्या है यहाँ पे, सेलेक्ट इनक्लोजर डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पे हम लोग को देख रहे हैं कितने सारे दिए गए हैं। पैन कार्ड अपलोड कर सकते हैं हम लोग, यहाँ पे कर देंगे आइडेंटिटी प्रूफ में। रेजिडेंशियल प्रूफ में आधार कार्ड कर सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे पैन कार्ड यहाँ पे आपको अपलोड करना पड़ेगा। चलिए यहाँ पे वन बाय वन करके सारे डॉक्यूमेंट अपलोड कर देते हैं। सारे डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद सेव एनेक्सर का बटन मिल जाएगा, आपको उस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपको यहाँ वेट करना है, ये सारे डॉक्यूमेंट आपका अपलोड सक्सेसफुली हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे डॉक्यूमेंट अपलोड हो गए हैं। अगर आपको किसी तरह का कोई भी चेंजेस करना है तो अभी भी आप चेंजेस कर सकते हैं अपने एप्लीकेशन को कैंसिल करके। तो मुझे कैंसिल नहीं करना है, मेरा एप्लीकेशन बिल्कुल सही है। तो हम लोग क्या करेंगे, फाइनली सबमिट का बटन दिखेगा, सबमिट के बटन पे क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही यहाँ पूछेगा क्या सही में आप सबमिट करना चाहते हैं, तो ऑब्वियसली यस करना, आपको क्लिक करना पड़ेगा। क्लिक करते ही देख रहे हैं आपका यहाँ पे जो भी ubin का एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली यहाँ पे सबमिट हो चुका है। तो आपको रेफरेंस नंबर मिल जाता है। और याद रखें फ्रेंड्स कि ये जो है आपका एप्लीकेशन एक्नॉलेजमेंट है, अभी आपका ubin number आया नहीं है, अभी आएगा उसके बाद ही जो है आप इसके लिए आगे आवेदन कर पाएंगे। किसके लिए आवेदन कर पाएंगे? कॉन्ट्रैक्ट Labour License के लिए, जो मैंने आपको बताया। तो आज का वीडियो आपको समझ में आया कि कैसे आप जो है यहाँ पे एप्लीकेशन कर सकते हैं ubin के लिए, यानी कि यूनिक business आइडेंटिफिकेशन नंबर के लिए। तो यहाँ तक क्लियर हो रहा। तो अगर आपको इसको सेव करना तो बेसिकली यहाँ पे एक्सपोर्ट टू प्रिंट है, तो यहाँ पे sorry export to P D F था, तो पीडीएफ यहाँ पे कन्वर्ट कर सकते हैं, तो यहाँ पे पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा। अगर आपको प्रिंट निकालना तो ऑब्वियसली सिंपल आपको उसी तरह से प्रिंट निकालना पड़ेगा जिससे आपको प्रिंट यहाँ पे दिख रहा था। तो यहाँ प्रिंट पे बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सेव हम लोग कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम लोग क्या करेंगे, इसको क्लोज कर सकते हैं। क्लोज करने के बाद अब आपको यहाँ पे सारी चीज दिख रहे हैं। स्टेटस क्या है, अभी सबमिटेड है, अभी यहाँ पे किसी तरह का अप्रूव नहीं हुआ है। याद रखें कि यहाँ पे अगर आपका स्टेटस अप्रूव हो जाएगा तो आपको यहाँ पे ubin number generate हो जाएगा। तो उसी के थ्रू जो है हम लोग क्या करेंगे, आगे अप्लाई करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करिए ताकि जिन लोगों को नहीं जानकारी उन लोगों को जानकारी हो सके। इसके अलावा नेक्स्ट वीडियो में जरूर वेट कीजिए, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि आप अरुणाचल प्रदेश से बिलोंग करते हैं तो आप कॉन्ट्रैक्ट Labour License जो है कैसे अप्लाई कर सकते हैं। याद रखें जितने भी व्यूअर्स है, कोई भी कॉन्ट्रैक्ट Labour License है बिना आपका वर्क ऑर्डर और फॉर्म फाइव का नहीं बनेगा स्टेट वाला। इसके अलावा अगर हम लोग बात करें सेंट्रल की तो आपको वहां पे फॉर्म थ्री लगने वाला है और वर्क ऑर्डर लगने वाला है, ये दोनों जो है मैंडेटरी डॉक्यूमेंट है। इसके अलावा जो भी आपके प्रिंसिपल एम्प्लॉयर होंगे उनका भी जो है यहाँ पे आपका रजिस्ट्रेशन ऑफ सर्टिफिकेट लगता है, यानी कि जो आपके प्रिंसिपल एम्प्लॉयर है वो भी जो है लेबर डिपार्टमेंट में रजिस्ट्रेशन किए होंगे तो उनका भी सर्टिफिकेट लगता है।
तो ये सारे डॉक्यूमेंट अरेंज करके ही जो है आपका Labour License बन पाएगा, अदरवाइज नहीं बनने वाला है। यहाँ तक क्लियर हो पा रहा है? तो फ्रेंड्स वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। बस आज के लिए इतना ही इस वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।